तो आप सब कैसे हो? आज क्लास एलेवेंथ का हिस्ट्री का चैप्टर नंबर फाइव जिसका नाम है बच्चों यायावर साम्राज्य। इसके जितने सारे important MCQ क्वेश्चन बनेंगे, सारे important MCQ क्वेश्चन को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को अंत तक बने रहा। पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, यायावर का अर्थ क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, यायावर जो शब्द है, यायावर शब्द का जो अर्थ होता है घुमक्कर होता है। घुमक्कर का मतलब होता है बच्चों एक जगह पे नहीं रहता, हमेशा क्या होता है अपना जगह चेंज करते रहता है। तो यायावर का अगर अर्थ पूछता है तो यायावर का जो अर्थ होता है बच्चों घुमक्कर, घुमक्कर का मतलब होता है एक जगह नहीं रहना, मतलब अस्थायी रहना। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, ओगदोई किसका पुत्र था? तो बच्चों चंगेज खान का पुत्र था। चंगेज खान के बच्चों चार पुत्र थे। चंगेज खान के कितने पुत्र थे बच्चों? चार पुत्र थे, जिसमें से जो ओगदोई था वो तीसरे नंबर के पुत्र थे। ध्यान से समझना बच्चों, चंगेज खान जो थे इनके चार पुत्र थे। चार पुत्र में जो तीसरे जो पुत्र का जो नाम था बच्चों, उस पुत्र का नाम क्या था? ओगदोई था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, मंगोलिया कहाँ स्थित है? मंगोलिया बच्चों एशिया में स्थित है। मंगोलिया कहाँ में स्थित है बच्चों? मंगोलिया जो है कहाँ स्थित है? तो एशिया में मंगोलिया क्या है स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान का मृत्यु कब हुआ था? चंगेज खान का बच्चों मृत्यु हुआ था बारह सौ सत्ताईस ईस्वी में। अगर पेपर में क्वेश्चन आता बच्चों चंगेज खान का जन्म कब हुआ था, तो ध्यान रखना बच्चों लगभग जो हुआ था ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में। लगभग कहाँ हुआ था बच्चों? ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में ओनोन नदी के पास हुआ था। कहाँ पे हुआ था बच्चों? ओनोन नदी के पास। तो दोनों डेट को आपको ध्यान रखना है। चंगेज खान का अगर जन्म पूछता है तो लगभग ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में बच्चों ओनोन नदी के पास हुआ था। अगर मृत्यु पूछेगा तो आपको ध्यान रखना बच्चों बारह सौ सत्ताईस ईस्वी में इनका मृत्यु हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, मंगोल सेना की सबसे बड़ी इकाई में कितने सैनिक शामिल थे? जो सबसे बड़ी जो इकाई थी बच्चों उसमें जो सेना की संख्या कितनी थी? दस हजार थी। कितनी थी बच्चों? दस हजार थी। बोलना चाह रहा मंगोल सेना की जो सबसे बड़ी इकाई में कितने सैनिक शामिल थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों दस हजार सैनिक उसमें शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, मंगोल साम्राज्य के संस्थापक कौन है? तो मंगोल साम्राज्य के जो संस्थापक है बच्चों चंगेज खान है। तो ध्यान समझना, मंगोल साम्राज्य के अगर संस्थापक पूछेगा तो चंगेज खान है। चंगेज खान का जन्म पूछेगा तो बच्चों ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में ओनोन नदी के पास हुआ था। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों क्वेश्चन है, मंगोलों का प्रिय पेय कुमिस जो एक प्रकार का क्या होता था बच्चों, शराब होता था, किस पशु के दूध से बनती थी? बोलना चाह रहा बच्चों मंगोल का जो प्रिय पेय कुमिस जिसका मतलब होता है एक प्रकार का शराब, वह किस पशु के दूध से बनता था? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों घोड़ी के दूध से बनता था। किसके दूध से बनता था बच्चों? घोड़ी के दूध से बनता था। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, मंगोलों का प्रिय पशु क्या था? मंगोलों का अगर पेपर में क्वेश्चन आता प्रिय पशु क्या था, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों घोड़ा था।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, मंगोलों के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक गुरु कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों हून थे। मंगोलों के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक गुरु कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों हून थे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान मंगोल के किस कबीले से संबंधित रखते थे? ध्यान समझना बच्चों, चंगेज खान जो थे मंगोल के किस कबीले से संबंधित रखते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों कियात कबीले से संबंधित रखते थे। बच्चों चंगेज खान के बेसिक बात आपको पता होना चाहिए कि चंगेज खान का जन्म कब हुआ था? ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में। अगर माता का नाम पूछेगा तो बच्चों इसका हो जाएगा आंसर ओलिन ई के, और फादर का नाम पूछेगा तो बच्चों एसुजई हो जाएगा। तीनों नाम आपको ध्यान से रखना है कि चंगेज खान का अगर माता का नाम पूछेगा तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों ओलुन ई के, और फादर का नाम मतलब पिता का नाम जब आएगा तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा एसुजई। और जो चंगेज खान जो थे बच्चों किस कबीले से संबंधित रखते थे तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों कियात कबीले से संबंधित रखते थे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान के माता का क्या नाम है? चंगेज खान के जो माता का नाम बच्चों ओलून इके, बहुत इंपॉर्टेंट है। चंगेज खान का जो माता का नाम आपको ध्यान रखना बच्चों ओलून इके। और चंगेज खान के जो फादर थे बच्चों, जब चंगेज खान लगभग सात या आठ वर्ष के थे तो चंगेज खान के जो फादर थे उनको दूसरे कबीले वाले जहर देकर क्या कर दिए थे, मार दिए थे। उस समय चंगेज खान का जो एज हो रहा था बच्चों लगभग सात से आठ वर्ष के थे। आगे लिखा हुआ चीन में युआन राजवंश का अंत कब हुआ? बच्चों चीन में उस समय इवान जो राजवंश था उसका अंत कब हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में बच्चों जो चीन में इवान जो राजवंश था उसका क्या हो गया, अंत हो गया था। पेपर में अगर क्वेश्चन आएगा चीन में जो इवान राजवंश का अंत कब हुआ तो आपको डेट को याद रखना तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में बच्चों चीन में जो इवान राजवंश था उसका क्या हो गया, अंत हो गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान का जन्म कब हुआ था? तो चंगेज खान का जो जन्म हुआ था बच्चों लगभग ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में, और कौन सा नदी बच्चों, ओनोन नदी के पास हुआ था। कौन सा नदी बच्चों, ओनोन नदी के पास इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान मंगोलिया का शासक कब बना था? इसका आंसर हो जाए बारह सौ छह ईस्वी में बच्चों जो चंगेज खान जो थे वो मंगोलिया के क्या बने थे, शासक बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान की मृत्यु कितने वर्ष में हुई थी? तो आपको ऑप्शन चेक करना बच्चों, या तो सत्तर वर्ष रहेगा तो सत्तर वर्ष में टिक कर देना है, और नहीं तो सत्तर ऑप्शन नहीं रहेगा तो सेवेंटी टू वर्ष में क्या कर देना, आपको टिक कर देना है। तो चंगेज खान का अगर मृत्यु पूछेगा तो ऑप्शन में बच्चों दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन दिया रहेगा, तो जो ऑप्शन दिया रहेगा उसमें क्या कर देना, आपको टिक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, अपने किस पुत्र के बारे में चंगेज खान ने यह संकेत दिया था कि वह उसका उत्तराधिकारी होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा जो तीसरे नंबर के जो बेटे थे, इनका नाम आपको ध्यान रखना ओगदोई, इन्हीं के बारे में चंगेज खान ने यह संकेत दिया था कि उत्तराधिकारी बनेगा। इनको बच्चों एक उपाधि मिला था, उस उपाधि का नाम आपको ध्यान रखना महान खान इनको मिला था उपाधि। क्या मिला था बच्चों? महान खान के इनको उपाधि मिला था। तो पेपर में क्वेश्चन आएगा बच्चों, चंगेज खान के जो तीसरे बेटे जिनका नाम ओगदोई, इनको किस चीज का उपाधि मिला था? तो इनको महान खान की उपाधि मिला था। किस खान की उपाधि मिला था बच्चों? चंगेज खान के जो तीसरे बेटे जिनका नाम आपको ध्यान रखना ओगदोई, इनको किस तरह का उपाधि मिला था? तो इनको मिला था बच्चों महान खान का उपाधि इन्हें मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, किसने सुनहारा गिरोह का गठन किया था? बच्चों जो चंगेज खान के जो सबसे बड़े बेटे थे जिनका नाम आपको ध्यान रखना जोची, इन्होंने क्या किया था? सुनहारा गिरोह का गठन किया था। चंगेज खान के जो सबसे बड़े पुत्र जिनका नाम आपको ध्यान रखना बच्चों जोची, इन्होंने क्या किया था? सुनहारा गिरोह का गठन किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान की विधि संहिता कहलाती है। चंगेज खान की जो विधि संहिता बच्चों यास कहलाती है। चंगेज खान का जो विधि संहिता क्या कहलाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों यास कहलाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, चंगेज खान का जो विधि संहिता क्या कहलाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों यास कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, असभ्य लोगों के लिए कौन सा शब्द का प्रयोग किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों बर्बर या बारबेरियन। बोलना चाह रहा क्वेश्चन के अंदर बच्चों, असभ्य लोगों के लिए कौन सा शब्द का प्रयोग किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों बर्बर या बारबेरियन। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान का जो साम्राज्य कहाँ तक फैला हुआ था? तो चंगेज खान का जो साम्राज्य था बच्चों यूरोप और मध्य एशिया महाद्वीप तक फैला हुआ था। चंगेज खान का जो साम्राज्य था बच्चों कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा यूरोप और मध्य एशिया के महाद्वीप तक इसका साम्राज्य फैला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंगेज खान का जो सेना संगठित था बच्चों दशमलव प्रणाली में संगठित था। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मार्क करें, लिखा हुआ है चंगेज खान की जो सेना संगठित थी बच्चों, तो आपको ध्यान रखना दशमलव प्रणाली में इनकी सेना संगठित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, मंगोल सेना की सबसे बड़ी इकाई को क्या कहा जाता था? मंगोल सेना की बच्चों जो सबसे बड़ी इकाई जिसमें कितने सेना थे, दस हजार सेना थे, वह क्या कहा जाता था? तो वह कहा जाता था तुमन कहा जाता था। उसे क्या कहा जाता था? तुमन कहा जाता था। वही लिखना चाह रहा, मंगोल सेना की जो सबसे बड़ी इकाई को क्या कहा जाता था? इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तुमन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चीन की महान दीवार जिसको बोलते हैं बच्चों ग्रेट वॉल ऑफ चाइना कब बनाई गई थी? तो यह बनाई गई थी बच्चों तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में। यह किस लिए बनाई गई थी बच्चों? जब मंगोल बार बार आक्रमण करते थे, इनसे बचने के लिए चीन की महान दीवार बनाई गई थी। तो ध्यान रखना बच्चों, तीसरी शताब्दी में चीन की महान दीवार को क्या की थी? बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चीन की महान दीवार का निर्माण क्यों किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, चीन की महान दीवार का निर्माण क्यों किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा मंगोलों से चीन की सुरक्षा के लिए, क्योंकि बार बार जो मंगोल थे बच्चों आक्रमण करते थे, जिसके कारण से चीन में महान दीवार बनाया गया था, क्योंकि मंगोल से चीन की सुरक्षा करने के लिए, क्योंकि मंगोल जो थे बच्चों बार बार चाइना पे मतलब चीन पे हमला करते थे, जिसके कारण से बच्चों चीन की महान दीवार को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, मंगोल चीन से क्या आयात, आयात का मतलब मंगवाना होता है। मंगोल जो थे बच्चों चीन से क्या मंगवाते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों लोहे के उपकरण वहां से मंगवाते थे। बोलना चाह रहा बच्चों क्वेश्चन में कि जो मंगोल जो थे वह चीन से क्या मंगवाते थे बच्चों? तो इसका आंसर हो जाएगा लोहे के उपकरण मंगवाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान के कितने पुत्र थे? तो चंगेज खान के बच्चों चार पुत्र थे। कितने पुत्र थे बच्चों? चार पुत्र थे। तो पेपर में क्वेश्चन आएगा चंगेज खान के कितने पुत्र थे? तो चार पुत्र थे। और इन्हें चार पुत्र को बच्चों अलग अलग क्या दिया, क्षेत्र दिया गया, जिसको बोला गया बच्चों चार उलूस के नाम से जानते हैं। चंगेज खान के जो चार पुत्र बच्चों, चारों पुत्र को अलग अलग क्षेत्र दिया गया, जिन्हें क्या कहा गया बच्चों, चार उलूस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, ओगदोई को किस नाम की उपाधि दी गई? जो तीसरे नंबर के जो बेटे थे बच्चों, जो चंगेज खान इसको उत्तराधिकारी के बारे में बोले थे, तो इन्हीं के बारे में बताया जा रहा है कि ओगदोई को किस नाम की उपाधि दी गई? तो इन्हें महान खान की उपाधि दी गई। बच्चों तीसरे नंबर के जो बेटे थे जिनका नाम आपको ध्यान रखना ओगदोई, इन्हें किस नाम की उपाधि मिला? तो इनका हो जाएगा बच्चों आंसर महान खान की इनको उपाधि मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान ने दूर दराज के स्थानों से संपर्क करने के लिए कौन सी पद्धति का विकास किया? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों हरकारा पद्धति। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, आपको कमेंट बॉक्स में बताना बच्चों हरकारा पद्धति क्या था। चंगेज खान ने दूर दराज के स्थानों से संपर्क करने के लिए इन्होंने कौन सी पद्धति का विकास किया? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों हरकारा पद्धति। आपको कमेंट बॉक्स में बताना बच्चों हरकारा पद्धति क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, पैजा या जेरेज क्या थे? पैजा या जेरेज क्या थे बच्चों? यात्रियों को दिए जाने वाला पास था। जो भी मंगोल के रास्ते से बच्चों जो भी यात्री व्यापार करते थे तो मंगोल को क्या देना पड़ता था बच्चों? एक टैक्स देना पड़ता था। उस टैक्स के बदले उन्हें क्या मिलता था? एक पास मिलता था। उसको क्या कहा गया बच्चों? या तो पैजा कहा गया या तो जैरेज कहा गया। तो वही बोलना चाह रहा, पैजा या जैरेज क्या था बच्चों? यात्रियों को दिया जाने वाला पास थे। जो भी मंगोल के रास्ते से जो भी बच्चों व्यापार करते थे तो उनको एक टैक्स देना पड़ता था। उस टैक्स के बदले में उन्हें एक पास मिलता था, जिसे क्या कहा जाता बच्चों? जैरेज या पैजा कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, बाटू कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, बाटू जो थे वो चंगेज खान के पोते थे। बाटू कौन थे? पेपर में अगर क्वेश्चन आता है कि बाटू कौन थे, तो बाटू जो बच्चों चंगेज खान के क्या थे? पोता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान ने कौन कौन सी उपाधि धारण की थी? जो चंगेज खान थे बच्चों कौन कौन सी उपाधि धारण की थी? तो पहला है बच्चों महासागरी खान, दूसरा है बच्चों महान खान और तीसरा है सार्वभौमिक शासक, या एक और नाम आप बता सकते हैं बच्चों, इनको मिला था समुद्री खान का उपाधि मिला। किस खान का बच्चों? समुद्री खान। इतने सारे बच्चों इनको उपाधि मिला था। कौन कौन सा? महासागरी खान, महान खान, सार्वभौमिक या समुद्री खान। इतने सारे बच्चों इनको उपाधि मिला था।
नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चंगेज खान के उत्तराधिकारी में कब संघर्ष छिड़ गया? जो चंगेज खान के जो उत्तराधिकारी बनने के लिए बच्चों आपस में संघर्ष कब छिड़ गया? तो 1260 ईस्वी में क्या हो गया? चंगेज खान के उत्तराधिकारी में संघर्ष छिड़ गया। तो डेट को आपको ध्यान रखना बच्चों 1260 ईस्वी में। चीन की महान दीवार पे मंगोल द्वारा अतिक्रमण कब किया? अतिक्रमण का मतलब होता है बच्चों उसे अपने कब्जे में कर लिया, तो 1213 ईस्वी में हुआ था बच्चों। चीन की जो महान दीवार जिसको ग्रेट वॉल ऑफ चाइना बोलते हैं बच्चों, उस पर अतिक्रमण मंगोलों के द्वारा कब हुआ? तो 1213 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, व्यापारियों द्वारा पास प्राप्त करने के लिए कौन सा कर दिया जाता था? जो भी मंगोल के रास्ते से बच्चों जो भी व्यापारी यात्रा करते थे उनको टैक्स देना पड़ता था, उस टैक्स को क्या कहा गया बच्चों? बाजकर कहा गया। क्या कहा गया बच्चों? उस टैक्स को बाजकर। इसीलिए आप बोलना चाह रहा व्यापारियों द्वारा पास प्राप्त करने के लिए कौन सा कर दिया जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों बाजकर। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, किसने स्वयं को चंगेज खान के दामाद के रूप में प्रस्तुत किया? तो बच्चों तैमूर थे। क्या थे? तैमूर थे। तो वही बोलना चाह रहा किसने स्वयं को चंगेज खान के दामाद के रूप में प्रस्तुत किया? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तैमूर। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, कौन सा साम्राज्य बहुजातीय, बहुभाषी और बहुधार्मिक थे? वह थे बच्चों मंगोल साम्राज्य, जिसके संस्थापक बच्चों चंगेज खान को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, धर्म परिवर्तन कर इस्लाम ग्रहण करने वाला पहले मंगोल शासक कौन थे? बोलना चाह रहा बच्चों, धर्म परिवर्तन करने वाला, इस्लाम ग्रहण करने वाला पहला मंगोल शासक का क्या नाम था? तो इसका नाम था बच्चों गजन खान। क्या नाम था बच्चों? गजन खान। गजन खान पहले बच्चों मंगोल शासक थे जिन्होंने क्या किए थे? इस्लाम धर्म, इस्लाम ग्रहण किए थे। तो उस शासक का नाम आपको ध्यान रखना बच्चों, मंगोल शासक का जिनका नाम था गजन खान। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, कौन सा यात्री मंगोल और चीन की ओर आकर्षित हुआ? बोलना चाह रहा कौन से जो यात्री थे मंगोल और चीन की ओर आकर्षित हुए, तो इनका नाम आपको ध्यान रखना वेनिस का मार्को पोलो। पूरा नाम आपको याद नहीं रहेगा, सिर्फ आप मार्को पोलो भी क्या कर सकते हैं बच्चों, याद रख सकते हैं। बोलना चाह रहा कौन से जो यात्री थे वो मंगोल और चीन की ओर आकर्षित हुए, तो इनका नाम पूरा नाम बच्चों वेनिस का मार्को पोलो, और नहीं तो आप सिंपल मार्को पोलो भी क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन नंबर 41, जिसमें लिखा मंगोलों पे सर्वाधिक शोध कार्य किसने किया? बोलना चाह रहा मंगोलों पे सबसे ज्यादा शोध कार्य किसने किया? तो रूसी विद्वानों ने बच्चों सबसे ज्यादा सर्वाधिक मंगोल पे क्या किए, शोध किए। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, मंगोल के समय व्यापार यात्रा किस मार्ग से होता था? जब मंगोल जब थे बच्चों उस समय जो व्यापार किस मार्ग से होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों रेशम मार्ग के थ्रू इस समय व्यापार होता था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन बोलना चाह रहा है कि मंगोल के समय व्यापार यात्रा किस मार्ग से होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों रेशम मार्ग से होता था। ये क्वेश्चन पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
बच्चों इसी के साथ चैप्टर नंबर फाइव जिसका नाम था यायावर साम्राज्य, जितने सारे important MCQ क्वेश्चन बने सारे important MCQ क्वेश्चन को बच्चों इस वीडियो में डिस्कस कर दिए। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। Thank you.